हेलो फ्रेंड्स, अगर आपने अपने टीचिंग कोर्स के लिए N C T E O T P R M S certificate के लिए अप्लाई किया है ऑनलाइन, तो कैसे आप ऑनलाइन अप्लाई करने के बाद उसको कैसे download करेंगे, उससे जुड़ी हुई जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। तो इस वीडियो में मैं आपको NCTE certificate को download कैसे करना है उसके बारे में बताने वाला हूँ। साथ ही कैसे पता करेंगे कि आपका certificate वैलिड certificate है या नहीं है, उससे जुड़ी हुई जानकारी भी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है कि कैसे आप अपने वैलिड certificate को वेरीफाई कर सकते हैं। ये काम अपने mobile से ही कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। साथ ही दोस्तों, आप चैनल पर फर्स्ट टाइम चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। और दोस्तों, अगर आप NCTE certificate के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो उसके लिए मैंने अलग से वीडियो बनाई हुई है, उसका लिंक आपने डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले आपको अपने ब्राउजर को ओपन कर लेना है, उसमें सर्च करना है NCTE certificate. सर्च करने के बाद जो पहला लिंक आता है आपको उस पर क्लिक कर लेना है, NCTE की डॉट जी ओ डॉट इन वाले लिंक पे। इस पर क्लिक करने के बाद आप NCTE के Login पेज पे आ जाएंगे। Login पेज पे आने के बाद अब आपको यहाँ पे यूज़र नेम और अपना पासवर्ड देके Login कर लेना है। यूज़र नेम आपकी ईमेल आईडी रहेगी, पासवर्ड आपने जब क्रिएट किया होगा, आपने NCTE certificate के लिए अप्लाई किया था, तो आपको अपना यूज़र नेम और पासवर्ड देके Login कर लेना है। जल्दी से मैं अपना यूज़र नेम और पासवर्ड देके यहाँ पे Login कर लेता हूँ। Login करने के बाद देखिए आप डैशबोर्ड पे आ जाएंगे। डैशबोर्ड पे देखिए आते ही आपको इस तरह से यहाँ पे शो करेगा स्क्रीन। तो इसको सबसे पहले आपको करना है, जो ऊपर आपको तीन डॉट दिखते हैं आपको राइट में, उस पर क्लिक करके आपको यहाँ पे डेस्कटॉप मोड पे ऑन कर लेना है। डेस्कटॉप मोड ऑन आती है आपको कुछ इस तरह से इंटरफेस शो होगा। यहाँ पे देखिए आपको जो भी आपने कोर्स के लिए यहाँ पे अप्लाई किया है NCTE certificate के लिए, उसका name of degree course, name of institute, name of affiliated body, year का पास है, इसमें मार्कशीट क्या आया है, डिग्री क्या है, और इसमें आपको देखिए यहाँ पे स्टेटस मिलेगा करंट स्टेटस का ऑप्शन। इसमें देखिए आपको यहाँ पहले अगर आपका पेंडिंग शो कर रहा है तो आपका certificate नहीं बना है, अदरवाइज आपका यह certificate का ऑप्शन शो कर रहा है तो इस पर आप क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपके सामने देखिए इस तरह से certificate ओपन हो जाएगा। इसमें आपका देखिए एक नंबर होता है ऊपर UTID नंबर, यही आपका certificate नंबर होता है। और इसमें certificate में मेंशन होता है आपका कॉलेज का नेम, जिस कॉलेज से आपने अपनी जो भी कोर्स किया है टीचिंग कोर्स, उसका नेम होगा, उसका एड्रेस मेंशन होगा, साथ में NCTE का एड्रेस मेंशन होगा, किस एड्रेस ने आपको certificate वेरीफाई किया है उसका यहाँ पे देखिए एक नंबर होगा आपका यहाँ पे, जो कि आपका ऑर्डर नंबर होता है इसमें, साथ में आपका ईयर आएगा, सेशन कब आपने पास आउट किया है। और देखिए नीचे आपको लेफ्ट साइड में आपका डेट शो होगा, किस डेट में आपका यह वेरीफाई हुआ है उस डेट आपको यहाँ पे शो करेगी, साथ में प्लेस आपका यहाँ पे शो करेगा, साथ में वेरिफिकेशन certificate आपको यहाँ पे अगर वेरीफाई करना है तो इस पर आप क्लिक करके वेरीफाई कर सकते हैं। साथ में देखिए आपको यहाँ पे डिजिटल सिग्नेचर हुआ होगा, वेरीफाई होता है जो उसको वेरीफाई करता है। तो इस certificate को आप download कर सकते हैं या फिर mobile में आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अगर आप इसे कंप्यूटर में ओपन कर रहे हैं तो इसको आप प्रिंट भी ले सकते हैं। तो इस तरीके से आप अपने NCTE certificate को download कर सकते हैं। अब बात करते हैं, आप NCTE certificate आपने download तो कर लिया है, अब आप इसको वेरीफाई कैसे करेंगे। वेरीफाई करने के लिए देखिए आपको सेम NCTE के Login पेज पे जाना होगा। Login पेज पे जाने के बाद देखिए आपको चीज़ ऑप्शन मिलता है, सेकंड ऑप्शन वेरिफिकेशन का ऑप्शन। इस ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद देखिए आप वेरिफिकेशन पेज पे आ जाएंगे। वेरिफिकेशन पेज पे आने के बाद यहाँ पे देखिए आपको सबसे पहले देना होता है अपना UTID नंबर, यानी आपको certificate नंबर डालना होगा जो कि आपका certificate में मेंशन होगा UTID नंबर, वो आपको यहाँ पे फिल कर देना है। फिल करने के बाद आपको कैंडिडेट का नेम दे देना है।
नेम देने के बाद आपको कैंडिडेट का फादर्स का नेम देना है, उसकी डेट ऑफ बर्थ फिल करनी है, फिर कैप्चा फिल करके आपको सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे आप सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, अगर आपके सामने आपका certificate ओपन हो जाता है तो आपका certificate वैलिड certificate है और यह वेरीफाई हो गया है आपका। अगर आपका certificate नहीं ओपन होता है तो आपका certificate आपके यहाँ पे फेक certificate है, तो ये आपका वैलिड certificate नहीं है। तो इस तरीके से आप वेरीफाई भी कर सकते हैं। साथ ही दोस्तों बहुत सारे कमेंट मुझे शो होते हैं कि यहाँ पे जो हमारा certificate है उसमें हमारा फ़ोटो और नेम नहीं होता है। देखिए दोस्तों, अब जो certificate आता है आपका उस पर नेम और आपका फ़ोटो यहाँ पे मेंशन नहीं होता है certificate पे। वो वेरीफाई करते वक्त आप उसमें नेम से वेरीफाई करेंगे तो आपका certificate पर आपका वेब नेम से ही वेरीफाई होगा। तो दोस्तों इस तरीके से आप अपने certificate को download कर सकते हैं और उसको वेरीफाई भी कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको आज की वीडियो कैसी लगी? वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल पे फर्स्ट चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और वीडियो को अपने फ्रेंड के साथ शेयर करना ना भूलें। Thank you.